जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं? Welcome to your KK4P classes. तो जो स्टूडेंट्स class 10th and 12th जिनका कंपार्ट लगा है या फिर जो इंप्रूवमेंट दे रहे हैं एज ए प्राइवेट और एज ए रेगुलर, दोनों की मैं बात करने जा रहा हूं। तो उन सब बच्चों को मैं अपडेट करना चाहूँगा कि उनका डेट शीट आ गया है, यानी जुलाई में जो एग्ज़ाम होगा वो कब होगा, क्लास टेंथ वाले का कब से होगा और कब तक होगा, सब्जेक्ट कौन कौन सा होगा, class 12 वाले का कब होगा और एक दिन में होगा या फिर दो दिन में होगा, वो सब हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और जो बच्चे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं तो वेरी गुड, अगर नहीं कर पाए हैं तो वो प्लीज़ अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि अब लास्ट डेट काफ़ी नज़दीक आने जा रहा है और बहुत सारे बच्चे गलती भी कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग थॉरली चेक करके फॉर्म अप्लाई कीजिए, अपना नेम और जो भी आपका फादर्स नेम मदर्स नेम वो देख लीजिए। होता क्या है कि एक ही रोल नंबर पे अगर आप अगर ईयर चेंज कर देंगे तो हो सकता है कि वो किसी और बच्चे का है, तो हो क्या रहा है कि आप अप्लाई कर रहे हैं अपना, लेकिन हो जा रहा है किसी और का अप्लाई। फिर जब वो बच्चा अप्लाई करने जा रहा है तो दिखा रहा है कि ऑलरेडी अप्लाइड। तो बी केयरफुल, क्योंकि अप्लाई कर दीजिएगा तो फिर एड्रेस में दिक्कत आएगी। तो चलते हैं, डेट शीट क्या है जो अभी CBSE ने अपडेट किया है। तो CBSE ने अपडेट किया है आज ही की डेट में date sheet of supplementary exam 2024 class 10 and 12 दोनों का हम डिस्कस करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास, तो हम पहले डिस्कस कर लेते हैं क्लास टेंथ वाले का। ये क्लास टेंथ वाले बच्चों के लिए है। तो क्लास टेंथ वाले बच्चों को मैं बताना चाहूँगा उनका 15 जुलाई से स्टार्ट है, यानी साढ़े दस से लेकर डेढ़ बजे तक एक तीस पी एम तक आपका एग्जाम होगा। सबसे पहले सोशल साइंस है, फिर आपका सिक्सटीन जुलाई को हिंदी है, फिर आपका 18 जुलाई को साइंस है, फिर 19 जुलाई को आपको मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड एंड बेसिक दोनों है, ओके। और फिर ट्वेंटी को आपका इंग्लिश है, इंग्लिश लैंग्वेज है, लिटरेचर है। फिर आपका ट्वेंटी सेकेंड को जो भी लैंग्वेज है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड को ख़त्म हो जाएगा एग्ज़ाम। तो आप लोग देख लीजिए, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपका टाइमिंग है, और जो भी सब्जेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है संस्कृत का आपको ट्वेंटी सेकेंड को है। तो इस तरह से आप लोग अपना डेट शीट चेक कर लीजिए। इसमें आपका जो बच्चे रेगुलर है, मतलब जो फर्स्ट टाइम class 12 या टेंथ दिए हैं उनका भी, और जो बच्चे एज ए प्राइवेट हैं दोनों का साथ में होगा, दोनों का सेम डेट शीट है। ऐसा ये मत सोचना कि ये रेगुलर वाले के लिए है, ये प्राइवेट और रेगुलर दोनों बच्चों के लिए है। तो आप लोग देख लो एक बार और एग्जाम की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि अब टाइम बिल्कुल नहीं है, ओके। और अब हम डिस्कस करते हैं class 12 वाले का क्या है डेट। तो 15 जुलाई को, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि मेरा एग्जाम कब है, तो 15 जुलाई को आपका साढ़े दस से लेकर डेढ़ बजे के बीच में, यानी एक थर्टी पी एम तक आपका एग्जाम होगा। इसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, मतलब सिंगल डे, एक ही डे आपको एग्जाम देना है, एक ही सब्जेक्ट का एग्जाम देना है। तो फिजिक्स हो तो फिजिक्स वाले अगर फिजिक्स का अप्लाई किए हैं तो भी पंद्रह जुलाई, जो बच्चे बायो वाले हैं अगर पंद्रह जुलाई को ही उनका एग्जाम होगा, केमिस्ट्री वाले मतलब class 12 वाले का एक ही डेट है, ओके। तो आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना, फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो आप लोग को सेंटर भी लिखा रहेगा कि सेंटर पे आपको जाना है, एडमिट कार्ड पे लिखा रहेगा, और आपका उस, उस सेंटर पे जाने के बाद आपको उसी सब्जेक्ट का क्वेश्चन मिलेगा। क्लियर? हो सकता है कि आपके बगल में जो बच्चे बैठे होंगे मैथ्स वाले होंगे, आपके बगल में जो बैठे होंगे वो फिजिक्स वाले होंगे, जो आर्ट्स वाले भी होंगे, तो आप लोगों को अलग-अलग क्वेश्चन मिलेगा। क्लियर? एज पर योर जो आपने अप्लाई किया है। तो इस तरह से आप लोग का डेट शीट ये है 15 जुलाई class 12 वाले का। बात करते हैं जो बच्चे इंप्रूवमेंट दे रहे हैं वो भी इंप्रूवमेंट एक सब्जेक्ट का दे सकते हैं, और जो क्लास टेंथ वाले हैं दो सब्जेक्ट का इंप्रूवमेंट दे सकते हैं। क्लास टेंथ वाले एक सब्जेक्ट का, क्लास टेंथ वाले दो सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट देंगे और class 12 वाले एक सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट देंगे। क्लियर? तो आप लोग डेट शीट डाउनलोड कर लो, और जो बच्चे अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किए तो प्लीज़ अप्लाई कर लीजिए फटाफट, क्योंकि अब टाइम बिल्कुल नहीं है। और पहले अप्लाई इसलिए मैं, मैं बोल रहा हूँ, पहले अप्लाई मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर इनकेस आपका फॉर्म कोई और अप्लाई कर दिया तो फिर आपका एड्रेस चेंज हो जाएगा। क्लियर? एड्रेस चेंज हो जाएगा, तो बी केयरफुल। तो आप लोग फटाफट अप्लाई कर दीजिए। और इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि फॉर्म अप्लाई करने में उनको आपको दिक्कत आ रही है तो आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी, गाइड कर देगी, अप्लाई करवा देगी सही तरीके से। आपका एडमिट कार्ड हम लोग प्रोवाइड कर देंगे, प्रिपरेशन भी आपको कराएंगे। जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं तो वो क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चे मैथ्स और साइंस क्लास टेंथ वाले हैं, मैथ और साइंस की पढ़ाई होगी, और जो बच्चे class 12 वाले हैं उनको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी का उनको क्लास दिया जाएगा। एक कैप्सूल कोर्स हम लोग लॉन्च कर रहे हैं, तो आप लोग को गाइड किया जाएगा ताकि आप लोग एग्जाम में परफॉर्म अच्छा कर पाए।